चैनल के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं Ravi Kumar, lecturer computer science department, GPC Dungarpur. जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, इस वीडियो में हम राजस्थान में पॉलिटेक्निक कॉलेजों में फ़र्स्ट ईयर में ADMISSION की पूरी प्रोसेस है उसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी जानकारी हमें कहाँ मिलेगी। तो इसकी जानकारी के लिए हमारी जो विभाग की वेबसाइट है उसको हम आप जो भी आप लैपटॉप, कंप्यूटर या मोबाइल है उसमें अपना ब्राउज़र ओपन करना है। इसमें गूगल में आपको टाइप करना है DTE। ठीक है, मैंने पहले भी वेबसाइट ओपन की है इसलिए वेबसाइट अपने आप आ गई है D T E dot Rajasthan dot G O V dot in. अगर आप पूरी वेबसाइट लिख देंगे तब तो ओपन हो ही जाएगी, नहीं तो आप DTE राजस्थान लिख देंगे तो भी गूगल में ये दिखा देगा, या फिर आप department of technical education Rajasthan डाल सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊँ, मैंने DTE डाला, D T space Rajasthan, R A G भी डाल देंगे इतना भी तो भी आपको देखिए गूगल में दिखा देगा। सबसे ऊपर तो नहीं आया लेकिन ये आ गया है DTE Rajasthan, government of Rajasthan. तो ये वेबसाइट हमें ओपन कर लेनी है। तो ये हमारी वेबसाइट ओपन हो चुकी है, government of Rajasthan department of technical education. यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे चीफ मिनिस्टर साहब, हमारे मिनिस्टर साहब, हमारे सेक्रेटरी साहब और डायरेक्टर साहब। यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़ के अंदर आप देख सकते हैं ADMISSION से रिलेटेड न्यूज़ इसमें दिखाई दे रही है। तो आपको चाहे FIRST ईयर में ADMISSION लेना हो या डायरेक्ट सेकेंड ईयर में, डायरेक्ट सेकेंड ईयर को हम लेटरल एंट्री ADMISSION भी बोलते हैं, और चाहे आपको इंजीनियरिंग कॉलेज में लेना हो या नॉन इंजीनियरिंग, नॉन इंजीनियरिंग में महिला कॉलेज आएगी जिनमें जो दूसरे टाइप के कोर्सेज होते हैं नॉन टेक्निकल वो चलते हैं। कहीं भी आपको ADMISSION लेना है इसी वेबसाइट पर आपको जानकारी मिलेगी। तो हम क्लिक करते हैं diploma first year admission engineering पर। यहाँ पर देखिए notification, calendar, booklet, annexure, guidelines, seat matrix, सब कुछ आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम नोटिफिकेशन देखते हैं। तो नोटिफिकेशन हमारे पास डाउनलोड करना है हमें। ये हमारा नोटिफिकेशन आ गया है, तकनीकी शिक्षा निदेशालय राजस्थान जोधपुर, जिसका मुख्यालय है जोधपुर में। केंद्रीय प्रवेश पद्धति से पॉलिटेक्निक प्रथम वर्ष इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु विज्ञप्ति। प्रवेश सत्र 2021-22 के लिए राजस्थान के समस्त राजकीय एवं निजी सह शिक्षा पॉलिटेक्निक महाविद्यालयों में संचालित DIPLOMA ENGINEERING पाठ्यों में पाठ्यक्रमों के प्रथम वर्ष में प्रवेश के लिए इच्छुक अभ्यर्थियों से केंद्रीयकृत केंद्रीयकृत प्रवेश पद्धति के लिए ऑनलाइन आवेदन एवं ऑप्शन फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं। तो देखिए, जो समस्त राजकीय हो या निजी हो, मतलब चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट के पॉलिटेक्निक कॉलेज हो, सब में ADMISSION की यही प्रोसेस रहेगी। और यहाँ पर सिर्फ हम इंजीनियरिंग के लिए देख रहे हैं, महिला पॉलिटेक्निक का नहीं देख रहे हैं यहाँ पर। और आपको आवेदन करना है वो ऑनलाइन ही करना है वेबसाइट से, ऑफलाइन आवेदन नहीं होगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने से पूर्व अभ्यर्थी प्रवेश हेतु विस्तृत दिशा निर्देश एवं विवरणिका विभागीय website H T T P colon slash slash D T dot Rajasthan dot G O V dot in, जो हमने अभी वेबसाइट खोली है, इसके ऊपर जो विस्तृत दिशा निर्देश हैं जो हम इस वीडियो में डिस्कस भी करेंगे, तो उनको डाउनलोड करके उसका गहन अध्ययन करें, उसके बाद में ही अप्लाई करें। अभ्यर्थी राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की माध्यमिक परीक्षा या उसके समकक्ष परीक्षा में विज्ञान एवं गणित विषयों सहित न्यूनतम 35% अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। तो ये हमारी एलिजिबिलिटी रहेगी कि आप 10वीं पास होने चाहिए या इसके समकक्ष भी कोई दूसरी और परीक्षा होती है तो, लेकिन साथ में कंडीशन ये है कि आपके 10वीं में विज्ञान और गणित विषय जरूर होने चाहिए और आपके न्यूनतम 35% अंक तो होने चाहिए 10वीं में। ठीक है, कई बच्चे ओपन से करके आते हैं 10वीं, तो उनके कईयों के गणित और विज्ञान नहीं होता है तो वो ADMISSION नहीं ले पाएंगे। ठीक है, तो 10वीं पास होने चाहिए, कम से कम 35% आपके अंक होने चाहिए और विज्ञान और गणित दोनों विषय आपकी 10वीं के मार्कशीट में होने चाहिए। ऑनलाइन आवेदन की हमारी वेबसाइट है, वो दो वेबसाइट है, इनमें से किसी पर भी आप जा सकते हो, H T dot Rajasthan dot G O V dot in या फिर D T dot Rajasthan dot G O V dot in. आप नोट करके भी रख सकते हैं इन वेबसाइट्स को। अब हमारे जो ADMISSION हैं वो FIRST YEAR के अंदर 6 अगस्त से स्टार्ट हो चुके हैं ऑलरेडी, और जो हमारी लास्ट डेट है वो 26 अगस्त है। आप इंटरनेट के माध्यम से घर बैठे अपनी S S O I D बनाकर या पहले से बनी हुई है तो उसको यूज करके आप आवेदन कर सकते हैं, या फिर आप इतना इंटरनेट फ्रेंडली नहीं है, आपके पास रिसोर्सेज नहीं है कंप्यूटर वगैरह, तो आप ई मित्र पर जाके वहाँ से ऑप्शन फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको कुछ दिक्कत आती है इसमें, तो इसमें जो हमारे संयोजक हैं वो है राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय जोधपुर, और उनके नंबर भी यहाँ पर दे रखे हैं, तो इन नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, या आप G P C dot Jodhpur at the rate Rajasthan dot G O V dot in पर मेल कर सकते हैं, या फिर मैंने जो वीडियो डाला है उसमें आप डिस्क्रिप्शन में आपका जो भी कोई डाउट है उसको आप पूछ सकते हैं। तो ये तो हमारा मेन नोटिफिकेशन हो गया। इसके बाद में हम देखते हैं कि कैलेंडर क्या रहेगा इसका, कौन सी डेट को क्या प्रोसेस होगी।
तो ये कुछ महत्वपूर्ण तिथियां हैं। उनमें सबसे पहले है कि स्टार्ट कब हो रहा है और लास्ट डेट क्या है। तो स्टार्ट 6 अगस्त से हो गया और लास्ट डेट है वो 26 अगस्त है। 26 अगस्त तक आवेदन स्वीकार होंगे। उसके बाद में पहली जो अस्थायी योग्यता सूची निकलेगी, जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट निकलेगी, वो निकलेगी 28 अगस्त को। अब जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है उसमें आपको देखना है अपना मेरिट क्रमांक, और अगर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह में कुछ कमी आ गई है तो आपको ई मित्र पर जाके या फिर घर बैठे आप S S O I D से चेक कर लेना है कि आपका मेरिट में क्रमांक है वो ऊपर नीचे है या फिर आपको नहीं दिखाया गया है, अस्थायी मेरिट लिस्ट में आपको एलिजिबल नहीं माना गया है। हो सकता है आपका कोई डॉक्यूमेंट अच्छे से उसमें या तो आपने अपलोड नहीं किया होगा या साफ नहीं होगा, क्लियर नहीं होगा। तो जो भी दिक्कत होगी उसको सही करने के लिए अस्थायी योग्यता सूची में संशोधन के लिए पोर्टल के माध्यम से संबंधित दस्तावेज अपलोड करने का जो टाइम दे रखा है वो 31 अगस्त से 2 सितंबर तक है। तो 31 और 1 और 2, 3 दिन का टाइम आपके पास रहेगा इसमें सुधार करने के लिए। तो ये तारीखें बहुत ज़रूरी है, जो 3 दिन का टाइम है, ई मित्र पर जाके या घर पर आप इसको चेक कर लें कि आपके सभी प्रॉपर जो डॉक्यूमेंट्स है वो अच्छे से अपलोड हो गए हैं। उसके बाद में ये करेक्शन होने के बाद में 4 सितंबर को अंतिम योग्यता सूची फाइनल मेरिट लिस्ट जारी हो जाएगी, 4 सितंबर को। तो ये भी इंपॉर्टेंट डेट है, 4 सितंबर को आपको देख लेना है। फिर 6 सितंबर को क्या होगा, जो कश्मीरी माइग्रेंट्स हैं, K M, P H physically handicapped है, एक्स सर्विसमैन है या सिंगल मदर चाइल्ड है या उस पर डिपेंडेंट है ओनली मदर पर, तो उनकी ऑनलाइन सीट आवंटन आपको दिखाई देगा 6 तारीख को। तो 6 तारीख को इन लोगों का 6 सितंबर को जो स्पेशल जो कैटेगरीज में उनका सीट आवंटन दिखाई देगा। 7 तारीख को बाकी जो लोग बचे हैं उनका प्रथम सीट आवंटन है वो दिखाई देगा। तो 7 तारीख को आपको देख लेना है, ये भी इम्पोर्टेंट डेट है। 7 सितंबर को आपको पता चल जाएगा कि कौन सी कॉलेज में कौन सी ब्रांच आपको मिली है। इसके बाद में 8 से लेके 13 तक, ये 5-6 दिन का जो टाइम है, 8 सितंबर से 13 सितंबर, वहाँ पर आपको क्या करना है, इस टाइम के दौरान प्रथम सीट आवंटन पश्चात निर्धारित नोडल केंद्र पर मूल दस्तावेज एवं आंशिक शुल्क रुपये 1000 के साथ रिपोर्ट करना है एवं रिपोर्टिंग उपरांत यदि आवेदक चाहे तो अपवर्ड मूवमेंट के लिए नोडल केंद्र पर अप्लाई कर सकता है। तो देखिए ध्यान रखना है आपको क्या करना है, ये 8 सितंबर से 13 सितंबर के बीच में आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं और साथ में जो जेरोक्स कॉपीज है उनकी, वो लेके जाना है नोडल सेंटर पर।
और साथ में हज़ार रुपये भी लेके जाने हैं आपको, वहाँ फीस जमा करानी है। और वहाँ पर जाके आपको ऐसा लगता है कि मेरे को ये चॉइस मिली है, इस ये नहीं लेके मैं इससे ऊपर जो चॉइस भरी थी वो अगर मेरे को मिल जाए तो अच्छा रहेगा, तो आप अपवर्ड मूवमेंट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको जो चॉइस मिली है, जो सीट मिली है जिस कॉलेज में, जिस ब्रांच में, अगर आप उससे खुश हैं तो वहाँ पर आप नोडल सेंटर पर रिपोर्ट कर दें, आपको अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। फिर जिन लोगों ने अपवर्ड मूवमेंट के लिए आवेदन किया था उनकी सूची है वो 15 सितंबर को दिखाएंगे। फिर 17 सितंबर को द्वितीय सीट आवंटन होगा for choice exhausted and upward movement candidates की तिथि। तो 17 तारीख को जिन्होंने अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई किया था उनकी, और साथ में चॉइस एग्जॉस्ट, मान लीजिए क्या हुआ कि आपने, आपकी चॉइस है जो आपने कम ही भरी है, आपने 2-3 ही भरी है, तो उसमें क्या होगा कि हो सकता है आपका मेरिट में बहुत नीचे नंबर आए तो आपको उनमें से कुछ भी नहीं मिले, तो तब आपकी सेकंड जो लिस्ट निकलेगी उसमें आएगा। तो एक तो ये ध्यान रखना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस भरनी है, चाहे आपके परसेंटेज बहुत अच्छे होंगे लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस भरनी है आपको। और सबसे ऊपर चॉइस प्रायोरिटी आप वो रखो जहाँ पर आपको लेना है ADMISSION, जिस कॉलेज में, जिस ब्रांच में, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस आपको भरनी है। फिर द्वितीय सीट आवंटन जिनका हो गया है उसके पश्चात क्या करना है, नोडल केंद्र पर मूल दस्तावेज और आंशिक शुल्क हज़ार रुपये के साथ इनको रिपोर्ट करना है 18 से लेकर 21 सितंबर तक। ठीक है, प्रथम सीट आवंटन हो गया था उनका तो ठीक है, लेकिन द्वितीय सीट आवंटन जिनको हुआ है उनको हज़ार रुपये वहाँ पर लेके जाने हैं और वही ओरिजिनल और जेरोक्स कॉपी लेके जानी है। फर्स्ट टाइम चले गए तो उनको दोबारा जाने की ज़रूरत नहीं है 18 से 21 में। ठीक है, फर्स्ट टाइम वाले उनको जाने की ज़रूरत है जिन्होंने अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई कर दिया और उनकी चॉइस चेंज हो गई। अगर अगर वही चॉइस रह गई उसी कॉलेज में वही ब्रांच, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर ब्रांच चेंज हो गई या कॉलेज चेंज हो गई तो आपको वापस एक बार जाना है। और इस केस में क्या होगा, हज़ार रुपये तो आपने पहले से जमा करा रखे हैं तो उसको वो तो जमा कराने की दोबारा ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, दोबारा आपको नया जो चॉइस मिला है वो आपको रसीद वहाँ से मिल जाएगी, पैसे आपको दोबारा जमा कराने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में तेईस सितंबर से सत्ताईस सितंबर तक कक्षाएं प्रारंभ होने की तिथि है और साथ में मूल प्रमाण पत्र एवं शेष शुल्क जो भी है वो जमा कराने की तिथि है। तो जो कॉलेज के अंदर आपको जाना है वहाँ रिपोर्ट करना है और वहाँ पर आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं, जेरोक्स कॉपी जमा करानी है, साथ में जो फीस है बची हुई वो आपको जमा करानी है। फिर 28 तारीख को क्या होगा, वहाँ महाविद्यालय स्तर पर ही इंटरनल स्लाइडिंग होगी। अगर वहाँ पर ADMISSION होने के बाद में उसी कॉलेज में आप ब्रांच चेंज करने के इच्छुक हैं तो वहाँ पर इंटरनल स्लाइडिंग का ऑप्शन भी आपके पास रहेगा 28 सितंबर को।
अब जो वेबसाइट्स है जिनके थ्रू आप आवेदन कर सकते हैं वो है H T T P colon slash slash H T dot Rajasthan dot G O V dot in या फिर विभाग की वेबसाइट है D T dot Rajasthan dot G O V dot in पर। और कार्यालय समय है जहां आप जोधपुर अगर कांटेक्ट करेंगे कोई दिक्कत आएगी तो नौ से चार बजे का टाइम रहता है, उसके बीच में आप कभी भी फ़ोन करके पूछ सकते हैं। उसके बाद में हमारी बुकलेट आती है, तो अभी हम बुकलेट को डिस्कस कर लेते हैं। इसमें ये बुकलेट है, ये आपको अच्छे से डाउनलोड करके पूरी पढ़नी है आपको। इसमें सारा प्रोसेस दे रखा है शुरू से लेके। देखिए अभी राजस्थान में एक सौ इकतीस पॉलिटेक्निक कॉलेज हैं जिनकी प्रवेशता है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ अड़सठ। इनमें से अड़तालीस है वो राजकीय हैं तथा एक है वो केंद्र सरकार संस्थान है और बयासी है वो पॉलिटेक्निक महाविद्यालय निजी क्षेत्र में संचालित है। और जो निजी क्षेत्र हैं उनमें से भी पांच पॉलिटेक्निक महाविद्यालय है वो निजी सार्वजनिक सहभागिता योजना के अंतर्गत संचालित है, जिनकी कुल प्रवेशता आठ सौ चौबीस है। और समस्त जो पॉलिटेक्निक महाविद्यालय हैं उनकी संचालन की अनुमति है वो अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद All India Council for Technical Education A I C T है नई दिल्ली में, उसके द्वारा दी जाती है और इन्हें प्राविधिक शिक्षा मंडल राजस्थान जोधपुर द्वारा संबद्धता प्रदान की जाती है। पॉलिटेक्निक महाविद्यालय में जो ब्रांचेज है वो हमारे पास है civil, civil construction, architecture, mechanical, mechanical automobile, mechanical refrigeration and air conditioning, mechanical production, electrical, electronics, electronics, fibre optics, instrumentation, computer science and information technology, printing technology, plastic technology, petroleum engineering, hotel management. ठीक है, तो इनमें तीन साल का डिप्लोमा यहाँ पर करवाया जाता है। अभी सारी ब्रांचेज हर कॉलेज में नहीं मिलेगी, कहीं कॉलेज में आपको तीन मिलेगी, किसी कॉलेज में पाँच मिलेगी, किसी कॉलेज में दस, तो वो आप सीट मैट्रिक्स में आप दे सकते हैं। और इस सत्र में चार नई राजकीय पॉलिटेक्निक महाविद्यालय स्टार्ट हो रही है, जिसमें एक है मंडोर जो कि जोधपुर में है, एक नावा नागौर में, एक उच्चैन है भरतपुर में, एक पिलानी झुंझुनू में, तथा सात नवोदित पाठ्यक्रम।
तो चार तो नई कॉलेज स्टार्ट हो रही है और सात नई ब्रांचेज स्टार्ट हो रही है। नई ब्रांचेज है उनमें cyber forensic and information security है, मेकाट्रॉनिक्स है, ऑटोमेशन एंड रोबोटिक्स है, रिन्यूएबल एनर्जी और cloud computing and big data branch में प्रारंभ किए जा रहे हैं ADMISSION. तो ये जो पाठ्यक्रम है, ब्रांचेज है, इनमें डिप्लोमा पूर्ण करने के बाद में अभ्यर्थी है वो सरकारी एवं निजी क्षेत्र में रोजगार पा सकता है एवं उच्च अध्ययन के लिए इंजीनियरिंग डिग्री डिग्री पाठ्यक्रम में द्वितीय वर्ष में प्रवेश के लिए योग्य हो जाता है। तो या तो आप सरकारी या प्राइवेट नौकरी के लिए एलिजिबल हो जाते हो और आप हायर स्टडी में जाना चाहते हो तो बीटेक के लिए आपको डायरेक्ट सेकेंड ईयर में ADMISSION मिल जाएगा डिप्लोमा बाद में। डिप्लोमा अंतिम वर्ष के विद्यार्थियों के रोजगार के लिए इंडस्ट्री इंस्टीट्यूट इंटरेक्शन सेल, जो ट्रिपल आई सेल होती है हमारी कॉलेज के अंदर, हर एक कॉलेज में, उसके थ्रू जो प्रतिष्ठित कंपनियां उनमें प्लेसमेंट कराया जाता है। कुछ कंपनियां हैं जिनकी लिस्ट दे रखी है, एल एन टी है, एस आर है, जे एस डब्ल्यू है, एच सी एल है, Denso, Mahindra and Mahindra, Eicher, Honda, Hero, J C B, Suzlon. तो ये कुछ कंपनियां हैं जो प्लेसमेंट के लिए कॉलेजेस में आती है। अगर आपके अच्छे परसेंटेज है, अच्छी पढ़ाई चल रही है तो आप इनमें एलिजिबल है प्लेसमेंट के लिए, तो हो सकता है कि कॉलेज से पास आउट होने से पहले आपका प्लेसमेंट भी हो जाए इन कंपनीज में। इन पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु न्यूनतम अर्हता 35% अंकों के साथ दसवीं कक्षा विज्ञान एवं गणित विषयों सहित में अलग-अलग उत्तीर्ण होते हुए उत्तीर्ण अथवा समकक्ष रखी गई है। ठीक है, तो योग्यता वही है, दसवीं पास होने चाहिए, कम से कम 35% अंक, और विज्ञान और गणित विषय तो जरूर आपके होने चाहिए, उनमें पास भी होने चाहिए। इसके बाद में प्रवेश के लिए सामान्य सूचना और आवेदन है वो डी टी पर यहाँ हमने बता ही दिया है, डी टी पर है। अब आपको आवेदन अगर करना है तो आप अगर एच टी वाली वेबसाइट पर जाते हैं तो एच टी वाले में जाएंगे और वहाँ पर होम पेज में जाएंगे। होम पेज में आपको एक ADMISSION टैब दिखेगा, उस पर क्लिक करने पर डिपार्टमेंट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन खुलेगा, फिर POLYTECHNIC ADMISSION खुलेगा और वहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं। न्यूनतम जो शैक्षणिक योग्यता वो हमने देख ली है, वैसे दसवीं क्लास जो दे रखी है। आयु सीमा है उसमें कोई आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है, कोई न्यूनतम या मैक्सिमम कुछ भी नहीं है। आप किसी भी एज का विद्यार्थी है वो डिप्लोमा कर सकता है।
आवेदन पत्रों की जांच होगी, आपने ऑनलाइन आवेदन कर दिया, उसके बाद में जो संलग्न प्रमाण पत्र है उनकी जांच के उपरांत है ईमेल या एसएमएस के द्वारा आवेदन पत्र में रही कमियों से अवगत कराया जाना प्रस्तावित है। कमियों में सुधार हेतु आवेदन पोर्टल पर लॉगिन करके सुधार हेतु आवश्यक प्रमाण पत्र स्कैन करके पुनः अपलोड करेगा। तो एक तो आपको क्या करना है, आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वो बिल्कुल सही से उसमें एंटर करने हैं, ताकि अगर आपके आवेदन में कुछ कमी है तो आपके पास मैसेज या ईमेल आएगा, वो आप तक सही से पहुंच जाए। ठीक है, तो ये आपको ये अच्छे से पढ़ लेना है पूरा। मेन मोटा मोटा मैंने एक बार आपको बता दिया है, ये पूरा आपको अच्छे से पढ़ लेना आवेदन करने से पहले, तो आपको सुविधा होगी आवेदन करने में। जैसे शिक्षण शुल्क है वो किसको छूट मिल रही है, इनके लिए सर्टिफिकेट का क्या फॉर्मेट रहेगा, तो ये सारे इनमें दे रखे हैं। आपको आपके जो सर्टिफिकेट्स है वो सारे पहले से बना के रखने हैं, जिनमें आय प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास है, वो बिल्कुल लेटेस्ट आपको बनवा के रखने हैं। माइग्रेशन, माइग्रेशन बहुत ज़रूरी है, माइग्रेशन तो बहुत ज़रूरी है। और साथ में अगर आपका पढ़ाई के अंदर कोई गैप हो गया एक साल या दो साल का, जैसे 2021 में ADMISSION ले रहे हैं और आपने 10वीं क्लास मान लीजिए 2020 में की है, तो एक साल का गैप हो गया, तो एक साल का गैप प्रमाण पत्र भी आपको ज़रूर बना के देना है। वो 20 रुपये के स्टाम्प पेपर पर नोटरी करा के वहाँ से कोर्ट से आप बनवा सकते हैं। तो ये आपको अच्छे से पूरा स्टडी कर लेना है। इसके बाद में एनेक्सचर है, इसमें क्या है कि ये जो अलग-अलग फॉर्मेट है, जैसे शिक्षण शुल्क में छूट प्राप्त करना है तो इसका फॉर्मेट है, सर्टिफिकेट का कैसा रहेगा, इस तरह का आपको बनवाना है। शिक्षण शुल्क मुक्ति योजना है, ट्यूशन फी वेवर स्कीम है, तो ये आपको बनाना है अगर आप छूट लेना चाहते हैं तो। तो ये सर्टिफिकेट्स के फॉर्मेट दे रखे हैं, गाइडलाइंस दे रखी है। ठीक है, तो आपको अप्लाई करने से पहले एक गाइडलाइन है वो ज़रूर आपको पढ़ना है। ठीक है, डेट मैंने बता दिया आपको कि 6 अगस्त से स्टार्ट हो गया, 26 अगस्त लास्ट डेट है।
आवेदन करने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ें तैयार रखनी है वो देखिए। एक तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपके पास होनी चाहिए और एक सादा कागज़, वाइट पेपर जो प्लेन पेपर है उस पर आपके सामान्य हस्ताक्षर होने चाहिए। दसवीं की अंक तालिका होनी चाहिए, मूल निवास संबंधी दस्तावेज होना चाहिए। अगर आप दसवीं राजस्थान से बाहर से उत्तीर्ण की गई है तो मूल निवास होना चाहिए, नहीं तो अगर आप राजस्थान से ही की है तो आपकी दसवीं की अंक तालिका है वो मूल निवास हो जाएगी। आरक्षण श्रेणी से संबंधित प्रमाण पत्र होने चाहिए। आवेदन हेतु शुल्क रुपये तीन सौ एवं आवेदन भरने हेतु स्कैन एवं प्रिंट हेतु व्यय की राशि, तो तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क है वो आपको देना है ई मित्र वाले को। उसके अलावा जो स्कैन वगैरह प्रिंट करने का वो अलग से लेता है, वो आपको अलग से देना है। अब रजिस्ट्रेशन प्रोसेस मैंने पहले भी बता दिया आपको। एच टी पर जाएंगे तो ADMISSION पर जाएंगे, फिर डिपार्टमेंट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, उसमें POLYTECHNIC ADMISSION में जाना है। आप अगर खुद से आवेदन करना चाहते हैं तो आप S S O I D बना के उसके लॉगिन के पश्चात सिटीजन ऐप में जाएंगे, वहाँ पर क्विक सर्च ऑप्शन में जाके एच टी सर्च करना है और एच टी एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद में सेलेक्ट योर ऑर्गेनाइजेशन में directorate of technical education select करेंगे, एप्लीकेशन में करेंगे डी टी ADMISSION, उसके बाद में ENGINEERING FIRST YEAR ऑप्शन पर सेलेक्ट करेंगे और ऑनलाइन आवेदन करेंगे। आवेदन है वो अपना पिता, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, सेकेंडरी परीक्षा की अंक तालिका के आधार पर ही भरें और आवेदक कृपया वही मोबाइल नंबर लिखें जिस पर आप प्रवेश संबंधी सूचनाओं का आदान प्रदान चाहते हैं। अपनी जो जाति है, श्रेणी है, वो कैटेगरी में से सेलेक्ट करें, ईमेल आईडी प्रविष्ट करें और सबमिट करें। उसके बाद में आपका यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा। यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर से आप दोबारा लॉगिन करेंगे और वहाँ से आप एस एस ओ I D का उपयोग करके अपना आवेदन कंप्लीट करेंगे। तो ये अलग-अलग चरण है जिनमें अपने को सूचनाएं भरनी है। अगर कुछ बच्चे हैं जो सी बी एस ई बोर्ड से हैं तो वहाँ पर अगर सी जी पी आता है तो मान लीजिए जैसे एट पॉइंट एट है तो आपके एग्रीगेट मार्क्स आपको क्या करने हैं, मैक्सिमम मार्क्स करने हैं टेन और मार्क्स ऑब्टेंड एट पॉइंट एट करने हैं। जैसे मान लीजिए आपके मैथ्स में अगर सी जी पी है वो सेवन है तो मैक्सिमम मार्क्स टेन डालेंगे और मार्क्स ऑब्टेंड वो सेवन डालेंगे। साइंस में अगर जी पी एट है तो मैक्सिमम मार्क्स टेन रहेंगे और मार्क्स ऑब्टेंड एट। तो इस तरह से जिनके भी ये सी जी पी ए निकलता है, C B S E board वगैरह है, तो उनको इस तरह से भरना है। तो ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है पूरा।
इसके बाद में आता है सीट मैट्रिक्स। तो सीट मैट्रिक्स में ये दे रखा है कि जितनी भी सारी अपनी कॉलेजें हैं, कौन-कौन सी कॉलेज में कौन-कौन सी ब्रांच है, तो ये भी आप पहले से डाउनलोड करके जिस जिस कॉलेज में जिस जिस ब्रांच में आप इंटरेस्टेड हो वो आपको अच्छे से देख लेना है। तो सबसे पहले यहाँ गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज दे रखी है, जो चौवालीस कॉलेज हैं, जैसे अजमेर, अलवर, अलवर में दो कॉलेज है तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में दे रखा है। अलवर में दो कॉलेज है, एक अलवर में है, एक नीमराना में। तो अलवर वाली कॉलेज है उसमें ब्रांच है सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स। और मैक जो नीमराना है उसमें है mechanical, auto, electronics, computer, mechatronics, cyber forensic and information security. यहाँ पर जो ब्रांच के आगे जी ए एस लिखा है ब्रैकेट में, इसका मतलब है गवर्नमेंट एडेड सीट। <coughs> सॉरी, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कुछ लोग जी ए एस का मतलब समझते हैं गैस करके ये क्या मिल गया। एक बच्चे का फ़ोन आया कि सर मेरे को मैकेनिकल में गैस मिल गई ब्रांच, तो ये गैस वगैरह कुछ नहीं है, ये गवर्नमेंट एडेड सीट है जी ए एस। इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट एडेड सीट होता है उसके अंदर फीस अपनी अलग से वो कम होती है इसके अंदर। जैसे सिविल में देखो यहाँ लिखा हुआ है सेल्फ फाइनेंस सीट, तो सेल्फ फाइनेंस सीट जो रहती है उसमें क्या फ़ीस ज़्यादा रहती है, गवर्नमेंट एडेड में कम रहती है। तो चॉइस जब आप भरेंगे तो सबसे ऊपर वही ब्रांचेस भरें जो जी ए एस लिखा हुआ है ब्रैकेट में, गवर्नमेंट एडेड सीट। तो ये हमारी कॉलेजेस हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले आप गवर्नमेंट कॉलेजेज ही भरें, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस कम रहती है आपकी, क्वालिफाइड फैकल्टी रहती है। तो ये जो हमारी कॉलेज थी ये सारी लिस्ट आ गई है इसके अंदर। प्राइवेट कॉलेज है उनकी लिस्ट भी दे रखी है इसमें, ठीक है। तो यहाँ से आपको देख लेना है कौन सी कॉलेज में कौन कौन सी ब्रांच है और कितनी सीटें हैं इनके अंदर। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको चॉइस भरनी है ताकि चॉइस एग्जॉस्ट नहीं हो। तो ये मैंने एक बार ओवरव्यू पूरा क्लियर कर दिया है। अगर इसके बाद में भी आपको कोई डाउट है कि कैसे क्या करना है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you.